अक्वेरियस हाई स्वागत है आप सभी का आपकी मन्तली एनरची रीडिंग में ये चो नया मन्त हमारी लिए आ रहा है इसमें कौन सी उर्जा आपके इर्ध कित रहेगी हम आपकी रीडिंग में देखने की कोशिश करेंगे ये जो रीडिंग है गाइस ये आपके संसाइन, मून साइन, राइसिंग साइन प्लस आपके नार्थ नोड के लिए है अगर आपको आपके साइन्स नहीं मालूम है तो आप गूगल कीचिएगा और अपनी जो प्री कल्कुलेटर है उसकी मदद से अपने साइन्स को जान सकते हैं तो मेरी जितनी भी रीडिंग होती है वो सन, मून, राइसिंग और नॉर्थ नोड की उर्जा के लिए होती है मैं चारो साइन्स की उर्जा को रीड करती हूँ ठीक है तो कुम राशी, अक्वेरियस, कैसे है सबसे पहले आप, बताइए मुझे कॉमेंट में जरूर, नया मन्त आ रहा है हमारे लिए बहुत सारी नई आशा लेकर आता है नया मन्त हम सब सोचते हैं कि जब नया मन्त आएगा तो हम न्यू बिगनिंग की तरफ चाहेंगे यह इस मन्त की खासियत में आपको बताऊं क्या है इस मन्त में हमें new beginning की वेट करने की ज़रूरत नहीं है इस मन्त में जो हम प्रवेश कर रहे हैं वो new beginning के साथ कर रहे हैं मेरी जान तसवा महीना था October का बहुत सारे cycles complete किये हैं दस number completion का number होता है ना तो बहुत सारी chapters close किये हैं हमने और इसमें हम मन्त में प्रवेश कर रहे हैं न्यू बिगनिंग के साथ तो इस मन्त के यही खासियत है कि किसी को न्यू बिगनिंग की इंतजार करने की जरूरत नहीं है consciously, subconsciously हम सभी के पास वो न्यू बिगनिंग है इसके साथ साथ यह number 11 भी जो होता है यह twin flame, soulmate और soul family का number होता है जब हमारी soul recognize करती है एक ऐसे शक्स को जिसना हमारी इस journey में, इस यात्रा में हमारी मदद करनी है हमारे destiny के साथ चुड़ने में तो इस महीरे ऐसे भी बहुत सारी experiences हम सब की collectively मैं कहरी हूँ यह बात हम सब के लिए आएंगे जहां पर हमें कुछ बहुत ही अटपटे से ऐसे experiences जो आपको आपकी destiny के साथ चुड़ते हैं हो सकता है कि आपने पहले कभी सोचा भी नहों एसा कोई काम करने का लेकिन इस महीने आपको ऐसा काम भी कर सकते हैं बहुत अच्छा और अदभुत सा अनुभव रहने वाला है collectively इस महीने सभी science के लिए तो चलिए शफल करते हैं आपकी लिए cards को magician निकला था आपकी लिए पहला card हलांकि तब मेरी shuffling complete नहीं हुई थी शुन्या तो manifestation ये शप्त बहुत आपके इर्दिकिर्द खूम सकता है Aquarius बहुत सारी चीजे ही लोग करियर को manifest कर सकते हैं मन चाहां जो करियर है मन चाहां partner जो है अगर कोई ऐसे शक्स के साथ जिस पर आपको crush है और आप आप शूर नहीं है कि आप को भी वो शक्स पसंद करता है या नहीं उसे भी आप manifest कर सकते हैं इस महीने तो आपका पहला card देखते हैं पहला card ही commitment का है देखिए Aquarius commitment आ रही है भाई सहाव आपके लिए तो और यह commitment भी कोई वैसी ऐसी commitment नहीं है कि हाँ आज मैंने I love you बोल दिया और अगले अगले दिन कुछ हुआ और फिर commitment दोड़ दी ना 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 बाबू यह वह commitment है जो सुख में दुख में आपके साथ है यह वह commitment है यह परिवार की उर्जा है और परिवार आपका साथ नहीं छोड़ता परिवार आपका साथ नहीं छोड़ता जब दुनिया आपका साथ छोड़ देती है तब भी परिवार आपके साथ रहता है तो ऐसी बहुत ही खूब सुरत कमिट्मेंट जिसमें सपने साथ में सजोना आप समझ रहें न मेरी पाथ को जब दो शक्स जो हैं तो ऐसी ओर्जा थोड़ी सी इमोशनल थोड़ी सी उत्साह से भरी हुई तो वो मिक्स रहेगा इमोशन्स का अक्वेरियस के लिए वेरी नाइस और यहां पर डॉक्स हैं डॉक्स मेरे लिए हमेशा लॉयल्टी की वो लोग जो सच में दिल से जुड़े हैं एक दूसरे के लिए वो अपनी भावनाओं को व्यक्त कर रहे हैं और एक दूसरे के साथ साथ चाहते हैं यह सबसे बहुत बड़ी बात होती है मेरे ख्याल से कभी-कभी क्या होता हम ऐसे relationship में होते हैं जब हम तो चाहते हैं उस शक्स को लेकिन वो शक्स का दिमाग कहीं और है उर्चा कहीं और लगी हुई है तो वो आपको वो equally वो प्यार नहीं दे पाता यह है equally प्यार दीजिए प्यार लीजिए सम्मान दीचिये, सम्मान लीचिये आप समझ रहें मेरे भाब को बहुत अच्छी एनरजी है गाईस, बहुत ही अच्छी आपके अपने परिवार के साथ भी इस महीने बहुत अच्छा रिलेशन्शिप रहेगा बहुत ही सारी चर्चा बाट कर आप अपने माबाप के साथ भाई, बहनों, बड़े बजर्गों के साथ करेंगे अच्छा सुखत समय जाएगा आपका अपने परिवार के साथ तो मेंटल कंफलिक्ट है जिनके भी मन में पांच नमबर बदलाव का होता है आप में से कुछ लग पैराडाइम शिफ्ट से जा रहे है पैराडाइम शिफ्ट माने आप अपने विहवार पर काम कर रहे है आपको जिसे अवेकनिंग हो रही है कि हाँ पहले मुझे जब चोट-चोटी बातों पर गुसा आता था अब मुझे उसमें सुधार करने की जरूरत है और देखें कमिट्मेंट तभी बनती है लॉंग टर्म रिलेशन्शिप की यही खासियत होती है कि वो आर्गुमेंट्स की ओरजा से बचते है वो चोटी-चोटी बात पर शक नहीं करते तो इस महीने ऐसा भी बहुत सारा बदलाव आपके विहवार में जहां पर वो संतूलन जो है वो आपको आपके विहवार में देखने को मिलेगा अक्वेरियस, वेरी नाइस दस, पांच, यह ट्रांजिशन देख रहे हैं यहां पर भी पांच का डिफरेंस है वाने की पांच नमबर बदलाव का नमबर होता है बहुत पॉजिटिव बदलाव आने वाला है यह उर्जा इस पर हावी है आप समझ रहे हैं यह नमबर जो है दस पड़ा नमबर होता है है ना तो ये उर्जा इस पर हावी है, माने ये जो आपका पास्ट में ये जो behavior रहा है, ये अभी ठीक होगा, उसमें संतूलन बालन्स होगा. Very nice, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इस इन दो काथ को read करके, इनकी उर्जा को महसूस करके. Thank you Aquarius, आपने मुझे भी मौका दिया है सूर्जा को महसूस करने का. Two of sorts, आप में से कुछ लोग डिसाइड कर रहे हैं कि आपको विदेश में स्टड़ी करने जाना है या यहीं पर स्टड़ी करनी है. यहाँ पर किसी स्टूड़न की यह जो वाइड है मुझे ड्रेस कोड़, वाइड ड्रेस कड़ होता है ना हमारा वेंस्टे को होता है, कुछ लोगों का साच वड़े को होता है तो वो और्जा मुझे एक्तम से मिली. तो जो लोग स्टूड़न है, जो सोच रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं कि उन्हें विदेश में स्टड़ी करनी है आगे, या भारत में या किसी भी जिस भी मुल्क से आप देख रहे हैं, वहीं पर करनी है. आप को अजिसोगा बैसे ही हैं, डिसाइड करना पड़े गा, इस महीने आपको कोई पाइसीज में राशी का शक्स खर। को लेने में इस वेम लहाहा हैं। आपका मार्व दर्शन करने में वे शक्स आप की we are taught a magic attached on it. जो लोग बहुत confused रहे हैं पिछले कुछ तिनों में, जिन्हें पता नहीं था कि किस दिशा में लाइफ चाह रही है, कि क्या होगा, आपके लिए सबसे बड़ी guidance है कि आपको अपनी अंतरात्मा के साथ जुड़ने की जरूरत है, ये बैगरांड में बानी देख रहे हैं, ये इसे देख सकें, ये intuition actually आपकी help है, आपके लिए एक help अवेलिबल है, दूसरा हफता खास करके, November का Aquarius, बहुत सारे decisions की उर्जा को लेकर आएगा आपकी तरफ, बहुत सारे decisions आपको लेने पड़ेंगे, तो उसके लिए भी mentally आपको तयार रहना है, Eight of Swords, यहां पर भी intuition मेरी जान, ये जो woman जो trap में फसी हुई है ना, इसकी body बंधी हुई है, आँखों पर पट्टी है, यहां पर भी आँखों पर पट्टी है, यहां पर इसकी body बंधी हुई है, लेकिन इसके पैर खुले हुए है, ये चल कर यहां से बहार निकल सकती है, इ तीन तरफ है, एक तरफ खुला हुआ है, माने कि एक दरवाजा अभी भी आपके हक में है, एक दरवाजा अभी भी खुला है, अपने आपको बहतर लाइफ की तरफ लेकर जाने का, वो आपको सिर्फ अपनी intuition, इस पानी को फॉलो करना है, पैरों को संपर्क इस पानी से I'm really sorry Aquarius यह जिस भी शक्स ने आपको mentally abuse किया है जिससे उसने आपको एक trap में फसादिया और उसकी वजह से ऐसा हुआ वहां से भी आपके लिए help है और आपकी help इस महीने आपकी intuition है मेरी जान आपकी अंतर आत्मा ही आपका सबसे बड़ा जो सहारा है वो रहेगी आपकी guidance आपकी अंतर आत्मा ही कर सकती है तो यह जो लोग mentally abuse किये गए है सबसे पहले big hug और यह बहुत संदर सी उर्जा आपके लिए आप जल्दी इस trap से बाहर आजाए मैं ऐसी काम ना करती हूँ लेकिन पहला कदम आपको ही लेना पड़ेगा मेरी जान इस intuition के साथ जुरकर आपको कोई गुरू भी मैं यह नहीं कहूंगे कि यही गुरू जो lifetime आपके साथ रहेगा वो है लेकिन कोई ऐसा शक्स जो कि आपके नजरों में गुरू का भाव रखता है जो की आपको गुरू की तरह ही शिक्षा देता है गुरू की तरह ही आपके मन को निरमल करने की कोशिश करता है इस शक्स का भी इस महीने आप पर बहुत प्रभाव रहेगा हायरोफेंट की उर्जा है हायरोफेंट टारिस एनरजी होती है तो व्रिशब राशी का कोई शक्स हो सकता है, जरूरी नहीं है यह जो शक्स से लीबरा भी हो सकता है पाइसीज, यहां पर अगेन पाइसीज की उर्जा भी बहुत है आपके स्प्रेड में तो यह जो भी शक्स है, दर असल आपका जिससे कोई ना कोई आपको ऐसे मेसेजजिस समय समय पर इस महीने में समय समय पर आपको ऐसे मेसेजजिस देता रहेगा जो कि आपको इस ट्राप से बहाँ निकलने में मदद कर सकते हैं वो जो ताला है, जो बंद दरवाजा है, उसकी ताले की चाबी इनके पास है मानि 인के शब्द बहुत magical शब्द मेरे ख्याल से इस शक्स के हैं इनका बात करने का अंदाज बहुत सुन्दर होगा इस शक्स का इस शक्स के साधना बहुत लगी हुई हो सकती है मानि इसने खुद को बहुत साधा बहुत सारे life experiences हो सकते हैं और यह शक्स आपकी बहुत help करेगा इस महीने आप में से कुछ लोग को literally शादी का प्रस्ताव है वो आ सकता है क्योंकि यह traditional wedding का भी card होता है तो कुछ लोगों को जो शादी का बंदर है उसके उसमें बंद सकते है आप court marriage हो सकती है कुछ लोगों की संभावना ऐसी बंद सकती है आप में से जो लोग अभी आपका secret relationship है माने की friends, family को नहीं पता है तो इस महीने में आपकी friends और family भी उस frame में उस frame उस के आपके relationship के बारे में जान सकते है वो picture frame में आपकी family भी involved हो जाएगी I think यह Gemini के reading में भी message मिला था आप में से कुछ लोग higher education के बारे में सोच रहे है माने की आपके पास master degree है अब आप अपनी PhD के बारे में सोच रहे है इस महीने में उसके संधर्ब में भी आप कोई decision ले सकते है कोई decide कर सकते हैं कि हाँ आपको PhD करनी है कि नहीं करनी है या शादी के बंदन में बंदना है और उसके बार PhD करनी है यहाँ पर भी नमबर पांच है देखिए बहुत significant बदलाव आ रहे हैं पांच नमबर बहुत difficult नमबर होता है क्योंकि बदलाव का बदलाव easy नहीं होता यह जो इनसानी शरीर है इसके लिए तो बिलकुल भी नहीं नई आदतों का आना परानी आदतों को छोड़ना इसलिए difficult होता है क्योंकि उनमें बदलाव का भाव चुड़ा हुआ होता है तो बदलाव बहुत आ रहे हैं Aquarius के लिए और यह भी commitment का card है यह गुरू और शिष्ये का वो जो निर्मल सा रिष्टा होता है यहां पर शिष्ये बैठे हैं और गुरू जो है वो जैसे प्रवचन दे रहा है बाते समझा रहा है तो गुरू और शिष्ये का जो रिष्टा है उसका भाव भी आपके इर्द गिर्द रहेगा commitment again commitment जैसे एक भक्त जो होता है वो इश्वर के भक्ती में commitment होती है ना कुछ लोगों की कि हाँ हमें इस समय पूजा अर्चना करनी है इतना समय पाथ पूजा वो सारा जैसे commitment की उर्जा है यहाँ पर तो commitment बहुत रहेगी यह शब्त जैसे आपके दिमाग पर बहुत खुमेगा और decisions लेना उसी के अधार पर वाव वर्ल्ड आप में से definitely बहुत सारे लोग बहुत बड़ा वाला करमा release कर रहे हैं यह दोनों कार्ट जब साथ में हों आप में से कुछ लोग literally अपने गुरु से मिलने वाले हैं वो गुरु जो ताउम्र आपका मार्क दर्शन करेगा वो कहते हैं कि हम सब के गुरु की तलाश होती है तो वो तलाश कुछ लोगों के लिए इस महीने में पूरी हो सकती है आप में से कुछ लोग finally वो जो कार्मिक रिलेशन्शिप था शादी के बंतर में बात कर रही हूँ वो डाइवोर्स की जो संभावना है इस महीने में वो पूरा साइकल कंप्लीट हो जगा मानने कि आपको finally उस toxic person से चुटकारा मिल जाएगा आप बिलकुल अजाद हो जाएंगे एक अजाद पंची एक new life के लिए आप तियार हैं जैसे रोके की भी यहां पर किसी की संभावना है रोका engagement जिसे कहते हैं वो पहला step marriage की और उसके को कि यह रीथ मुझे हमेशा वो decoration जो marriage में decoration पीसे होते हैं पारे में संकेत देता है तो ऐसी उर्चा भी है यहां बहुत बहुत मुबारक हो जो भी अपने शादी के बंधन के लिए पहला कदम उठा रहे हैं बहुत बहुत मुबारक हो आपको चलिए आपका आपका बाकि के काथ देखते हैं Aquarius thank you shuffle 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 for Aquarius thank you thank you so much one more time and Chanel thank you star family oh my god you peacocky more ki urja you are a part of a team of souls call in support this month is the soul family twin flames and soulmates meaning we are attracted to people in this month many people are with their soul family spirit has put on that part that is definitely a soul family Aquarius which actually you can be self-expression and Aquarius is also a very introvert sign this is not able to share your mind with others they are shy so self-expression because we have more so that is more self-expression whatever star family is you can express your communication you can help your communication mentor or teacher or guru and here teacher or guru not only from a mature person your friends can guide you this is a good friend this is a good friend you understand the word this is not available now that the guidance is called in support meaning anytime you are in doubt you are in a place you think please its a good friend please do the mark your spiritual team is ready for your mark your spiritual team are ready for your mark and they will provide कोई नो कोई help ज़रूर भेजेंगे लिकिन अब कहेंगे ही नहीं कि मुझे help चाहिए खुद ही अंदर घुटते जाएंगे तो वह भी ठीक नहीं है है तो spiritual team को याद भी ज़रूर रखिएगा जैसे मैंनी कहा अगीन आपको अपने अंतरमन से connection क्रेट करने की बहुत जरूरत ह और हमारा अंतरमन ही हमारा doorway होता है जो कि हमारा और हमारी spiritual team हमारी higher self के साथ connection को क्रेट करता है ठीक है तो इस बात का ध्यान रखिएगा Aquarius इस महीने Losen your grip, coping mechanism, density, addiction, let God in, see let God in मैंने भगवान की ही हम बात कर रहे थे और यहां पर भगवान ने भी दस्तक दे दी, देखिए यह कुछ लोगों के लिए बहुत अध्यातम मन्त भी रहने वाला है माने कि आप love relationship में हो सकते हैं लेकिन जिस partner के साथ आप deal कर रहे हैं वो आपके अंदर ऐसी emotions को evoke कर सकता है माने ऐसी emotions आपके अंदर भर सकता है कि आप उस शक्स को जैसे भगवान की तरह ही उसी तरीके से देखने लगेंगे माने कि आप भक्ती अध्यातम के साथ जोड़ सकते हैं खासकर ऐसा तब होता है जब हम twin flame relationships में होते हैं क्योंकि twin flame का असली मकसद ही हमें भक्ती के साथ जो ना होता है तो जो लोग ऐसे भी है जो mirror कर रहे हैं जो ऐसी relationship में है तो इस महीने बहुँ सारे अध्यातम के साथ प्रिच्वालिटी के साथ भी आपका रिष्टा जुड़ सकता है यहां पर ना shadow self की भी बात हो रहे है क्योंकि यहां पर coping mechanism addiction यह जो addiction माने हमारी shadow self वो जो inner child ह wounded है उसकी कुछ चीजे बाहर निकल सकती है कुछ सतहय पर आ सकती है कुछ ऐसी बाते और उसको heal करने के बारे में आपको संकेत दिये जा सकते है जो लोग twin flame relationship में है ना guys बहुत powerful बहुत powerful changes यह मकाम हर किसी के twin flame journey में आता है जब आप आप एक्तम से यह वो crack open होता है और आप spirituality के साथ अध्यातम के साथ जुड़ जाते हैं meditation में आपका मन लगने लगता है यह वो मजा आने लगता है meditation में आपको वो जो fatu का drama है आप उनसे थोड़ा सा बचने लगते हैं तो बहुत powerful changes, very nice final card देखते हैं आपका thank you Aquarius two more times one more time and Shunya thank you 10 of wands absolutely यह यह बहुत बड़ी help है आपके लिए इस महीने बहुत बड़ी help आपका वो भार जो है वो फाइनली वो खत्म कर रहे है universe वो फाइनली आपको वो घर पहुंचा रहे है कोई जैसे घर वापस आ रहा है घर वापस आना माने अराम घर जो ऐसी घर आपको ऐसी feeling देता है जो बड़े से बड़ा five star hotel भी नहीं दे सकता है तो कोई घर वापस आ रहा है किसी का जो भार है मन का तन का दिमाग में कुछ चल रहा है वो सब कुछ आपका हलका होने वाला है Aquarius very nice very nice very happy for you guys अगर मैं सच में कहूं अगर आप इस पूरे spread को देखें इसमें बहुत बड़े-बड़े messages दिया है मैंने आपको मुझे नहीं पता आपने उन messages को किस तरीके से लिया है लेकिन अगर कोई साधा हुआ शक्स हो उसे पता होगा कि ये बहुत बड़े-बड़े messages teacher का आना, soul family का आना, ये बड़ी चीज़े होती है ये नॉर्मल चीज़े नहीं होती कि हमने खाना खाली और सो गए ये बड़ी चीज़े होती है जो कि एक्चली भी हमारी soul की ग्रोथ करती है और यहां पर ये ten of wands, my god कोई भूला भटका जो था वो घर वापस आना तो आप समझ रहे हैं वो नादान परिंदा जो कहीं भटक गया था वो दाना लेने के लिए गया था लेकिन फिर रास्ते में तुफानों में घर गया रास्ता भटग या लेकिन फिर युनिवर्स जो है वो डिवाइन जो है उस भूले भटके प्रानी को उस पंची को वापस उसके घर की तरफ लेकर जा रहे है उसे उसका मार्व दर्शन किया जा रहा है कि अरे बंधु तेरा घौंसला इस तरफ है इस तरफ जा वो भूला कर्द कर्द कर्णा ने जा लूँगी आपके लिए थांक यू, थांक यू सो मँछ शुन्या, थांक यू वाव आँ, टू अफ काप्स अक्वेरियस जो लोग Twin Flame relationship में मैंने उनके पहले messages दे दिया है यह Soulmate का है Two of Cups मेरे लिए Soulmate का card होता है तो आप में से definitely किछ लग Soulmate finally वो जो लोग तो एक दूसरे के लिए बने है Soul Recognition जिसे कहते हैं Soul level पर किसी शक्स को recognize करना Cancer Pisces Scorpio की बात होती है Two of Cups से अकसर यहां पर Gemini split personality होती है तो मिथ उनडाशी की भी उर्जा हो सकती है Earth energy भी है यहां पर तो very nice Soul level पर किसी को पहचानना कि हाँ तुम ही मेरे हो तुम ही मेरे Soulmate हो वो अपनी feelings का आदान परदान करना उनसे अपने व्यक्त करना कि हाँ I love you और उसमें कोई छल कपट नहीं है कि हाँ मैं जो तुम अच्छे लगते हो तो मुझे मैं तुम से प्यार करता हूँ या करती हो तो ऐसे भावनाव को व्यक्त करना Oh my God Definitely Six of Cups यह तो past life relationship ही हो सकता है आप में से कुछ लग में का यह बहुत पहले से जानता हूँ क्यूंकि वह past life से आपका relationship चल आ तो इस महीने actually Aquarius के लिए बहुत बड़ा मन्त है guys Aquarius बहुत बड़ा मन्त Soul recognition, shadow work चल रहा है Guru आ रहे है वह picture frame में वह सब बड़े-बड़े तांडव बहुत अच्छी बात है बहुत खुश हूँ मैं आपके लिए Aquarius Soul connection है यहाँ बहुत बहुत मुबारक हो मैं उमीद करती हूँ कि आप इस सोजा के साथ काम करेंगे और अपने जीवन को निखारेंगे मैं इस रीडिंग को भी ही खत्म करती हूँ और मैं बहुत जल्द मिलूंगी आपको आपकी weekly guidance में गाइस तब तक के लिए पाई पाई